तो आज आप सब के साथ ऐसे ट्रिक करने वाले हैं जिससे कि आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और ये वीडियो चुरू करने से पहले एक चोटी से रिक्वेस्ट है अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा साथ में वीडियो को जाधा श्यादा शेयर कर दीजेगा तो यहां पर देखिए बहुत से ऐसे लोग हैं जिने साडी फोल्ड करना नहीं आता या फिर फोल्ड करने जाते हैं तो बार बार फिसल जाती है तो आप छोटा सा काम कीजिए अपने किचन में लपेटते जाना है तो आपका ये काम इतना इजी तरीके से हो जायागा ना कि अगर घर में छोटे बच्चे होंगे आप उनको भी देंगे तो वो भी इसे बहुत ही आसानी से कर पाएंगे और आपकी साडी मिंटो में फोल्ड हो जाएगी पस यहां पर मैं आपको इस तरी दूकानों पर मिल्ती है अब आप साडी को फोल्ड कर दीजिए जितने भी आपको फोल्ड कर करके रखने हो तीन या चार उसके बाद इसे ऍपने भी झाली को दबाएंगे और ग्रेटर को खिश लिजे आपकी साडी फोल्ड हो जुकी है जाहे कितनी फिसलने वाली साड़ी क्यों नहीं बहुत आसानी से फोर्ड हो जाती है ट्रिक पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा अब यहां पर देखते हैं अगले ट्रिक तो फ्रेंट चीज चूना होता है जो खेनी वाला चूना होता है वो हमारे काम बहुत जादा आसान कर यह बहुत ही जादा फायदेमंद है जो कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता है लोग कहते होंगे अरे फायदेमंद होता है तो उसी मेंसे एक ऐसी ट्रिक में आपके साथ शेयर कर रही हूं तो उसके लिए यहां पर मैंने छोटा सा भाग चूने का ले लिया है और एक कर सकती है इस तरीके से आप पेस्ट बना लीजे चूने का और हनी का और उसके बाद आप इसे अपने फेस पे अपलाई कर लीजे यहां पर पहले आप इसे टेस्ट कर लीजेगा उसके बाद ही अपलाई कीजेगा तो मैं आपको हाथों पे करकर दिखा दे रही हूं आपके छीरे पर कितने भाग धबे क्यों नहीं कितना ही कलर डॉल क्यों नहीं कितना जहाइं वगर क्यों हो मतलब आपके जि battle अपने फेस प्राइस की शोड़ कर देड़ा Χचा स्कीन होसारा नार्मल पानी से दूना है तुमेड़ों मैं आप ते यह देख के अधि रहे हैं यह हांत कि प्रचिन है यह की यह बैगे चाहती है यह भी हट जाती है कितने ही दाग धब्बे हो कितना ही काला पन क्यों ना हो सारी प्रॉब्लम दूर हो जाती है सिर्फ एक छोटे से चूने के कमाल से तो फ्रेंट्स वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर कीजिए अब यहां पर देखिए आपको लेना है एक कप चाव अब इसे आपको कवर कर देना है लगभग एक घंटे के लिए अगर टाइम नहीं हो तो आप 30 मिनट के लिए भी इसे कर सकते हैं कवर अब यहां पर इसे साइड में रखने के बाद मैंने ले लिए हैं 7-8 आलू जो की छोटे-छोटे साइस के हैं और इसे छील कर पानी में यहश् misinformation में रख लिया और फिर फोंकि मदद से मैंने होल कर लिया है कि इस तरीके सी प्रेस होने लगेगा बहुत जादा मत कीजैगा थोड़ा सहा लपिया थोड़ा सा धनिया पाउडर थोड़ा सा लाल मिर्ज का पाउडर तोड़ा से इस पर ढलेंग गराम मसाला पाउड तो आप देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छे तरीके से मसाला इसके उपर लग गया है अब यहां पर हो चुके हैं लगभग 10 मिनट और अब हम लेंगे प्रेशर कोका इसमें डालेंगे एक चमच सरसो तेल गरम होते ही इसके अंदर हम डालेंगे सारी आलू को और इसे हाई फ कक्र यë ठालेंगे इक बड़ा चमस देल, गरम होते ही दालेंगे दो लॉंग, एक बड़ी लाइची घील दाल देंगे एक च्योटा दुकड़ा दाल चीनिका और यहां पर हम डालेंगे पाद्सा, काली मिर्ज के दाने एक चमस डाल देंगे साबोज जीरा और एक तेज पत्ता डाल देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पे हलका सा भून लेंगे दो प्यास को स्लाइज में कट करके आपको लेना है ये भी इसके अंदर डाल देना है और इसे हमें लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है और प्यास को भूनते समय इसमें आपको डाल देना है थोड़ा सा नमक जिससे कि ये अगर पांच मिट में भूनने वाली होगी तो तीन मिट में भून जाएगी अब यहां पर प्यास का कलर आप देख सकते हैं तो इसमें मैंने एक चमच धनिया पाउडर आदा चमच हल्दी पाउडर एक चमच लाल मिर्श पाउडर थोड़ासा गरब मसाला और थोड़ासा अमचुर पाउडर डाल दिया है इन सबको अच्छे से आपको लो फ्लेम पे भून लेना है उसके बाद एक चमच आपको डाल देना है मिक्स मसाला या फिर बिरियानी मसाला और इसे हमें अच्छे कुछ सेकंड्स भूनने के बाद इसकी बहुत ही बढ़ियां सी खुशबुआना शुरू हो जाएगी तो आप इसमें डाल दीजे मिर्च अपने टेस्ट के कॉर्डिंग साथ में आपको जो सबजियां इसके अंदर डालनी हो डाल दीजे मैं आप पर गाज़र डाल रही हूँ जो कि लंबे लंबे पीसेज में कट किया हुआ है अब जो हमने चावल को रखा था दूलके वो डाल देंगे और चावल जरूर से पहले से दूलके रखिए तो आपके य और इन सब को अच्छे से हम भुन लेंगे तो यहां पर आलो 50% पकी हुई है इस बात का आपको ध्यान रखना है इसलिए बहुत आराम से चलाना है अब यहां पर भुनने के बाद हम डाल देंगे इसमें टमाटर लगभग दो टमाटर दो से तीन टमाटर आप इसमें डाल स किया है और साथ ही साथ यह भी ध्यान रखिए कि आप अपने हां रेगुलर चावल जब बनाते हैं तो उसमें कितना पानी डालते हैं बस उतना ही पानी आपको यहां पर डालना है उसी हिसाब से अब इसमें स्वात के अनुसार नमक डाल दीजिए और नमक डाल के अच्छे ठंडा होने के बाद आप इसे खोलेंगे तो आपका मन बहुत खुश हो जाएगा क्योंकि यहां पर देखके आपके मूह में आने वाला है पानी एक एक दाना खिला खिला अलग अलग आपको दिख रहा है यह ढाबा वाली जो पिरियानी होती है उसको भी टक्कर देगी मतल आलो बिरियानी और आपको जरा से भी वीडियो पसंद आई होन तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा